हेलो बच्च्चों कैसे हैं आप सभी 10 फिंगर चैनल में आपका स्वागत है आज हम क्लास 6 की गड़ित का प्रस्नवली 12.01 का प्रस्न क्रमांग 4 पांच एवं 6 हल करेंगे प्रस्न क्रमांग 4 इस तरह से है हामिद और अक्तर ने एक घंटे में क्रमजह 9 किलोमीटर और 12 किलोमीटर के दूरी ताई की हामिद और अक्तर की चालों का अनुपाद ग्याद कीजिए हमने 4 या 5 प्रस्निक सूत्र पढ़ा है चाल बराबर होता है दूरी बटे समय चाल बराबर दूरी बटे समय तो इस सूत्र से हम हामिद की चाल निकालेंगे सबसे पहले हामिद की चाल तो हामिद की दूरी कितनी है नौ किलोमीटर और चाल समय है वो है एक घंटा तो इस तरह से हामिद की चाल हो जाएगी नौ किलोमीटर प्रती घंटा इसी तरह से हम अक्तर की चाल निकालेंगे तो अक्तर की दूरी कितनी है अक्तर ने 12 किलो मीटर की दूरी तई की एक घंटे में तो अक्तर की चाल हो जाएगी 12 किलो मीटर प्रती घंटा ये मैंने हिंदी और इंगलिस दौनों में लिख दिये हैं आपको जिससे सुभी दहो आप भू लिख सकती है इसके बाद हमें निक चालों का अनुपाद, तो हामिद एवं अक्तर की चालों का अनुपाद, ये हामिद की चाल है 9 km प्रती घंटा और अक्तर की चाल है 12 km प्रती घंटा, तो देखे, 9 बटे 12 को हम कैसे हल कर सकते हैं, ये हो जाएगा 3 ती अनुप और ये तीचो को 12, इस तरह से हमारा अंसर हो जाएगा 3 अनुपाद 4, इसी का प्रस्न क्रमांक 5 है, ये है रिक्तिस्थान भरे, हमें यहाँ पर कुछ रिक्तिस्थान दिये हैं, हमें बताना है कि ये साथ लेंगे, फिर दूसरे 15 बटे 18 को इसके साथ लेंगे और तीसरी बार में इसके साथ लेंगे, तो 15 बटे 18 और बरावर खालिस्थान बटे 6, तो अब हम खालिस्थान की जगह पर X मान सकते हैं, क्यों मानेंगे X, जिससे की X का जो मान आएगा, वो इसका आंसर हो जाए तो X इनको हम त्रियक गुणा कर देंगे, इसको इंगलिस में बोलते हैं, क्रॉस मल्टिपिकिशन, तो यहां हम लिख देंगे, त्रियक गुणा करने पर, यह हो जाएगा, 15 गुणा 6 बरावर X गुणा 18, तो यह तो हो जाएगा, X को हम यहीं रहने देंगे, अब हम यहां हम लिख देते हैं, पक्छांतर करने पर, तो यह तो X यहीं रहेगा, और यह जो इसके साथ वाला 18 यह गुणा में है, तो यह जाके यहां पर भाग में हो जाएगा, अब हम इनको हल करना हम चाहें, तो X को इस तरफ लिख के और इसको हल कर सकते हैं, तो हम यहां पर आरफकारे की हैडिंग डाल ले रखते हैं, और यहां पर हम आपको कैलकुलेशन करके दिखाएंगे, यह तो है 15 गुणा 6 भागत 18, तो यह देखिए, यह हो जाएगा, तीन से कैंसल, तीन दूनी 6, और तीछां 18, दो से भी कर सकते थे, और यह दो एकम 2, दो तीन 6, इस तर स्टेप लिखते जा रहे हैं, अब यह तीन से कट जाएगा, ती 5 यह 15, तो आंसर आजाएगा हमारा 5, यहां पर, अब यह जो हमने खालिस्थान बनाया था, इसकी जगए पर हम लिख देंगे 5, और यह हमारा हो जाएगा आंसर, इसी तरह से हम अब इसका दूसरा वाला ले पर, यह नई भी लिखें तो भी चल जाएगा, अब हम इसको हल करेंगे, तो इसकी जगए हम X तो मान चुके हम इस खालिस्थान को हम Y माल लेते हैं, 15 बटे 18 बरावर 10 बटे Y, अब 10 बटे Y हमने माल लिया है, तो इसको अब हम करेंगे 3 गुणा, त्रियक गुणा करने पर, तो यह देखिए, त्रियक गुणा करेंगे, तो 15 गुणा Y बरावर 10 गुणा 18 हो जाएगा, अब हम इसको पक्चांतर कर देंगे, पक्चांतर करती हैं, तो प्लस का माइनस हो जाता है, और गुणा का भाग हो जाता है, चुकि यह 15 गुणा में है, तो यहां कर भाग में हो जाएगा, तो Y बरावर 10 गुणा 18 भागित 15, अब इनको हम हल कर लेंगे, तो वैसे ही हम साइड में रफकारी डालेंगे हेडिंग और इसको हल करेंगे, यह है 10 गुणा 18 भागित 15, तो यह तो देखी, 10 गुणा 18 और भागित 15, तो यह तो तीन से कट सकते हैं, तीछां 18 और तीपांचे 15, अब यह जो 5 है, 10 कट जाएगा 5 से, 5 कम 5 और यह 5 दूनी 10, इस तरह से यह आंसर आ गया हमारा 12, तो यह जो हमने बॉक्स बनाया था, यहाँ पर यह था हमारा 15 बटे 18 और बराबर था, 10 बटे यह जो खाले स्थान था, इसकी जगए आ जाएगा 12, यह हमारा हो जाएगा आंसर, अब इसी का तीसरा लेते हैं, यह है 15 बटे 18 बराबर खालिस्थान बटे 30, तो अब यहाँ पर हमें इसको हम जैड मान सकते हैं, 15 बटे 18 बराबर जैड बटे 30, इसको हम लिख सकते हैं माना, हम जैड क्यों मान रहे हैं, क्योंकि जो जैड की बेली लिवाएगी, वो खालिस्थान उससे फिल हो जाएगा, भर जाएगा, तो यहाँ पर हम करेंगे सबसे पहले तो त्रियक गुणा, यहाँ हो जाएगा, 15 गुणा 18 बराबर 18 गुणा जैड जोरी, 15 गुणा 30 बराबर 18 गुणा जैड अब यह जैड को हम ऐसे ही रहने देंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे, पक्छांतर करने पर, जो हम पक्छांतर करेंगे, तो यह तो हमारा हो जाएगा, 15 गुणा 30 बराबर, यह जो जैड तो बैसे रहेगा, और यह जो गुणा में अठा रहा था, यह भाग में आ जाएगा, अब हम इसको यहाँ साइड में, रफ का पारे की हैडिंग डाल के हल कर लेंगे, तो यह 15 गुणा 30 भागित 18, अब यह देखिए, इसको हम लिख सकते हैं, इसको हम सिधे 2 से काटने पहले, तो यह 15 गुणा 30 बराबर, जाएगा, और दो नाम 18 होता है, इसको अब हम काट सकते हैं, तीन से, तो तीन तीया नौ और य 15, अब यह जो 3 आ गया, यह हो गया 15 गुणा 5 भागित 3, अब यह 15 तीन से कट जाएगा, उपर वाला 3 एकम 3, ती 5 यह 15, यह आ गया 5 गुणा 5, तो इस तरह से हो गया 25, तो यह जो जैड की वैल्यू आई है, यह आई है हमारी 25, अब यहाँ पर जो हमने खाली बक्स बनाया इसकी जगए भर जाएगा 25, और यह हमारा होगा आंसर, अब इन्होंने साथ ही साथ एक और चीज़ पूछी है, क्या यह तुल्य अनुपात है, तुल्य अनुपात यानि कि क्या इन तीनों की तुल्य ना हो सकती है, तो देखे, जो X, Y और Z है, इन तीनों की जो मान है, वो हम लिख सकते हैं, हाँ, यह तुल्य अनुपात है, अब हम इसी का निम्द्य मैसे प्रत्यक का अनुपात ग्याद करें, हमें यहाँ पर अनुपात ग्याद करना है, तो इसमें दिया है, एक्यासी का एक सो आट से, प्रस्टकुर्मान के 16 तरह से है, निम्द्य मैसे प्रत्यक का अनुपात ग्याद करें, एक्यासी का-'108 से, तो यह जो है, 86, और इसका अनुपात ग्याद करना हैं, एक्सो आट से, इनको हम कैसे हल करेंगे, यहां हम साइड में रफकारी की हेडिंग डालेंगे, और यह है 81 बटे 108, अब यह देखिए, हम चाहें तो सिधर 9 से डिवाइड कर सकते हैं, पर जिनको थोड़ा सा लग रहा है कि पहले सबसे छोटी संख्या से देना चाहिए, बाद में बड़ी से, तो हम पहले यह सही कर लेते हैं, 81 को हम 3 से भाग देंगे, तो यह हो जाएगा 3 दूनी 6 और 2 सेस बचा, और 30 साते 21, है ना, तो यह उपर तो आ गया 27, अब 108 को हम 3 से भाग करेंगे, तो 108 भागे 3, 3 तीया 9, एक बचा, सेस फल, 8 उतारा, तीछां, अठारा, इस तरह सी आ ग देखिए, आ गया 27 बटे 36, तो अब हम इसको डारेक्ट 3 से ही दे सकते हैं, तीन से ना देके, हम इसको डारेक्ट 9 से दे देते हैं, बस उपर नीचे समान संख्या से भाग दाना, चाहे आप छोटी संख्या लें, चाहे बड़ी संख्या लें, चोटी से हमने आपको एक अनुपात 4, अब इसका बी भाग लेते हैं, इसमें हमें करना है, अन्ठानवे का 63 से, यह है प्रस्ल अन्ठानवे का 63 से, तो यह अन्ठानवे अनुपात 63 हो जाएगा, अब यह देखिए, अन्ठानवे बटे 63 को कैसी हरका, नानुपात का मतलब होता है बटे, तो, अब यहां पर हम देखिए, इसको हम साथ से, तीन से तो जाएगा नहीं, अन्ठानवे समसंख्या है, чार से, बी समसंख्या है, लेकिन 3 समसंख्या है, पास से टो जा ही नहीं सकता, नुछः से जा सकता है, साथ से हम देखे देखते हैं तो ये जाएगा 58 में भाग दे हम 7 से तो ये तो हो जाएगा सत्स कम साथ 2 बच्चा और ये साथ师 को 28 साथ से चला गए चौदावार और 63 तो आते हैं ये आपकी पहाड़ें तो यह हो जाएगा चौदा बटे यह साथ नाम त्रेसर गए चौदा अनुपात नो इसका अंसर आ गया चौदा अनुपात नो अब इसी का सी भाग है इसमें दिया है प्रस्न में 33 किलो मीटर का 121 किलो मीटर से यह हमने डारेक्ट अनुपात लिख लिया है तो हम यह 33 बटे 121 इसको कैसे हल करेंगे यह देखिए तीन के पहाड़े में 33 तो आ जाएगा लेकिन 121 यह जाएगे यह दिया जाए और होगा कई सीसफल् यह गये तो यह 14 स्वार सुसमाइं संध यह 4 संहिस्पाते हैं क्यों Dáक्युत संसंख नहीं तक नहीं गया हम करते हैं 11 तो 11 तो होता है ऑचे 1गा के पहाड़े ने 11 punya शिकिस खता है 11 11 11 21 आपको 11 का पहाड़ा याद होना चाहिए 11 33 और 11 11 21 इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा हमारा तीन अनुपात 11 अब इसी का डी भाग है 30 मिनिट का 45 मिनिट से यह 30 मिनिट अनुपात 45 मिनिट तो 30 मिनिट 30 भागित 45 अब इसको हम 3 से डिवाइट करेंगे तो 3 धाम 30 हो गए और 3 एकम 3 ती पांचे 15 अब यह 10 वटे 15 आया है इसको हम 5 से ही डिवाइट कर सकते हैं 5 दूनी 10 और यह 5 तरी 15 तो इस तरह से आंसर हो जाएगा दो अनुपात 3 उम्मीद करती हूं यह तीनों प्रस्ता आपको समझ में आ गए होंगे यह प्रस्तती 10 फिंगर चैनल की ओर से थी देखने के लिए धन्यवाद